असलाम अलेकूम, हलो दोस्तों, मैं जुलेखारफाद, जुलेखासकिचन.com से, अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं, तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, और बराबर में बेल आइकन हैं, उसे भी टेक करें, और नोटिफिकेशन पर, ऐसा करने से, आपको मेरी रेसिपी सब से पहले देखने मिलेगें, वो भी फ्री में, और रेसिपी अच्छी लगे, तो लाइक जरूर कीजिएगा, तो चलिए देखते हैं, आज की रेसिपी, आज हम बनाते हैं, बढ़िया सा डीफ्राइड आइटम, जिसका नाम है, चिकन चीजी कबाब, आप चिकन चीजी कबा जो हमारे आती है, रेडवाली सुखी मिर्ची की, उसकी चटनी के साथ सूफ कर सकते हो, वैसे दोनों ही चटनीों के रेसिपी लिंग आप लोग के लिए दिस्क्रिप्शन के अंदर है लिंक, आप हाँ चेक कर लीजीगा, यह दिखें, मैं आपको एक खोल कर दिखा देती ह बिसमिल्लाराह्मानेरेम, क्या बढ़िया सा चीजी आप देख सकते हो, कितना चीजी लग रहा है, माशाला, कुछ रमजान की रेसिपी, जैसे डी फ्राइड आइटम्स हो गई या फिर शाम के स्नाक्स के लिए, रेसिपीज मैंने मेरे चैनल पर अपलोड किया, आप लोग में दाल दीजिए, आप चाहे तो हड्यों के साथ भी ले सकते हैं, इसमें दाल दीजिए एक कप पानी, नम्मक स्वाद अनुसार, चूला चालू कर दीजिए, और एक टेबल स्पून भर कर अधरक लसन का पेस्ट दाल दीजिए, और इसे मिक्स कीजिए, फास्ट आज पर जब एक उबाल आ जाता है, तो आप चाहे तो मीडियम कर दें या आप चाहे तो स्लो कर दें, मैं हलका सा मीडियम से स्लो के बीच में रख रहे हूं, तो तब तक पकाए जब तक चिकन नहीं गल जाती, कुछ देर बाद जब चिकन पक जाए, तो चूला कर दीजिए, फास् के बज़ाए, आप 300-400 ग्राम चिकन ले सकते हैं, चूला में कर देती हूँ, बंद और इसे ठंडा होने साइट पर रख दीजिए, दो अंडों को एक बाल में डाले, आप चाहे तो नम्मक और काली मिर्च दाल सकते हैं, नहीं तो स्किप करें मेरी तरह, मैं 1 तीबिल के बाले होएं, मैं नियुम साइज के थे, इसे मैंने प्रीवियस्टी बॉयल कर लिया था, अब यह जो हमारी चिकन है, यह पूरी तरीके से ठंडी हो चुकी है, इसे श्रेड कर ले हातों की मदद से, और यह भी सारा डाल दें इसके अंदर, जो बॉयल आलो है इस तरीके स कोथ मिर दाल दीजिए, थोड़ा सा काली मिर्चों का पाउडर दाल दीजिए, मैंने आधा चोटा चाय का चमच से, 3-4 चोटा चाय का चमच दाला है, आप अपने स्वादा नुसार दाल सकते हैं, यह मैंने हरी मिर्चियां एक चोटा चाय का चमच कूट के दाल भी हम, अगर आपको नम्मक कम लगे तो नम्मक दाल दीजिए, स्पाइस कम लगे तो मिर्चों कूट के या पीस के दाल दीजिए, अच्छा मिक्स हो जाए हादिलियों पे थोड़ा सा तेल लगाएं, छोटा सा पोश्चिन मिक्षिर का लें, बॉल बना लें, अच्छा सा बॉल बन तो इस तरीके से मिक्स्चिर को चक्ता करते जाए, अच्छा चक्ता हो जाए तो यहां ये जो मैंने साइड पर खुरच कर चीज रखी है, ग्रेट करकर ये दाल दीजिए बीच में और इस तरीके से इसे बंद करते जाए है, तो यह हमारा एक हो गिया चिकिन चीज कबाब इसी तरीके से अब सारे कबाब को बना लीजिए एक एक बनाएं और साइड पर रखते जाएं चीज यहाँ पर मैंने पिज़ा चीज लिया है और ये जो चीज है इसे मैंने खुडचा है आप चाहें तो चोटे-चोटे पीज भी कर सकते हैं लेकिन बेटर रहे आप खुरच के लिए तो प्यूंकि तेल के अंदर जल्दी पिगल जाते हैं ये खुरच के डालते हैं तो चीज इस सारे कबाब मैंने वार लिये हैं अब इसके अंदर लास्ट प्रोसीज़ बाकी है अंड़ जो हमने साइट पर पेट के रखा था वो लीजिए इस बार और थोड़ा सा ब्रेट करम्स लीजिए एक एक डिप कीजिए अंदे के अंदर अच्छे से कोट कीजिए उलट-पलट करके साइट्स पर भी और ये जो ब्रेट करम्स वे इसमें भी बहुत अच्छे से पुलट पलट करते हुए लगा लें ब्रेट करम्स में रोल कर लें और ये बन गया हमारा चिकन चीज कबाब पूरा फिनिश्ट प्रोड़क्ट है अब सिर्फ फ्राइंग करना बाकी है तो इसी त प्लास्टिक लगा दीजिए उसके ओपर थोड़ा सा तेल ग्रीज कर दीजिए बेस को और एक करके ये जो चिकन कबाब है वो दालते जाए इसमें और एक साथ इतने बहुत मत दाल दें थोड़ा थोड़ा बीच में स्पेस रखेंगे तो जादा बैटर रहेगा और इसे ठ आपके डीफ्रीज करके आप 15-20 दिन तक खा सकते हैं और आप जादा कबाब फ्रीज कर रहे हो तो दूसरी लाइन डारेक्ली मत दाल दीजिए बीच में एक प्लास्टिक को लीजिए उलड पलड पे थोड़ा सा तेल लगाईए और पहले प्लास्टिक रखिए और फिर ये कर लीजिए जब अच्छा गरम हो जाए तो मीडियम आज कर दीजिए और बिस्मिल्लाय रख्मानी रेम बोल कर तीन चार कबाब जो है हमारे इसे डाल दें गरम तेल के अंदर और इसे फ्राय होने दें मीडियम आज पर उलट पलट करते जाए और जब गोल्डन ब्राउन चारो और से हो जाए तो अपने आप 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 आपमेटिकली क्रिस्पी भी हो जाएंगे तो चारो और से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर टिशु पेपर के उपर साइट पर रख दीजिए इसी तरीके से बाचल में फ्राय कर लें मीडियम आज अगर आपने डीफ्रीज करके रखा है तो आदे घंटे पहले निकाल कर इसे थो करें और फिर फ्राय करें बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगी क्योंके आलू है उपर से और चीज भी इतना है तो इसके लिए लेकिन आपे ना मिर्चियां और काली मिर्चियों का हिसा काब और मिजान अपने श्वादनु सार दालिएगा तो चलिए यह करम गरम चीजी चिकिन काबाब को आप चाहे तो सॉस के साथ सर्फ करें या किसी भी चटनी के साथ सर्फ करें और इंजॉय करें तो यह थी आज की रसिपी अगर आप मेरी रसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंस सेक्शन में जरूर शेय कीजिएगा मुझे आपकी कमेंस पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं फिर से हाजिर होंगे एक नहीं शांदार रसिपी के साथ अंतिल बें टेक केर अलाहाफिस बब आप